नमस्कार। आज हम वायुमंडलीय ताप, प्रतिलोमन और एडियाबेटिक परिवर्तन से संबंधित पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हल करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है 22 दिसंबर को गांधीनगर में दिवस की अवधि होगी। ऑप्शन ए है 10 घंटे 30 मिनट, ब तेरह घंटे 27 मिनट और स सात घंटे बयालीस मिनट। तो आपका आंसर क्या होगा? क्या नहीं जानते? चलिए मैं बता देता हूँ। देखिए 22 दिसंबर को सूर्य की स्थिति मकर रेखा पर होती है। उस समय दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु और उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। और उत्तर भारत में ठंड रहती है इस समय। तो 22 दिसंबर को कर्क रेखा पर स्थित गांधीनगर, कर्क रेखा से थोड़ा सा दक्षिण में स्थित है गांधीनगर, गुजरात की राजधानी है। तो वहाँ पर दिन की अवधि होगी 10 घंटे और लगभग 30 मिनट की। तो इसमें होगा ए आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दिन का न्यूनतम तापमान अंकित किया जाता है। ए का ऑप्शन है दोपहर दो से चार बजे के बीच, सुबह चार से पाँच के बीच और साय छः से सात के बीच। तो आपका क्या आंसर है? सुबह चार के पाँच के बीच, चार से पाँच के बीच, बिल्कुल सही है। दिन का तापमान है वो दोपहर दो बजे से चार बजे के मध्य अंकित किया जाता है और न्यूनतम तापमान सुबह चार से पाँच बजे के आसपास अंकित करते हैं। अगला क्वेश्चन, औसत दैनिक तापमान ज्ञात करते हैं, कैसे ज्ञात करते हैं? दिन का उच्चतम तापमान उसमें से न्यूनतम तापमान घटा देने पर, महीने के कुल औसत दैनिक तापमान में महीने के दिनों की संख्या का भाग देने पर, और स का ऑप्शन है दैनिक उच्चतम तापमान में से दैनिक न्यूनतम तापमान घटाकर दो से भाग देने पर। तो आपका आंसर क्या होगा?
क्या नहीं पता? बिल्कुल मैं बता देता हूँ आपको। दिन के उच्चतम तापमान और न्यूनतम तापमान उसमें से घटा देते हैं और फिर दो से डिवाइड करते हैं तो औसत दैनिक तापमान ज्ञात हो जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कारण तापमान की विलोमता के लिए उपयुक्त नहीं है? तापमान का प्रतिलोमन, इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर, व्युत्क्रमणता, तो इसमें उपयुक्त नहीं है पूछा है। पहला ऑप्शन है हिमाच्छादित धरातल, दूसरा है शांत वायु, तीसरा है स्वच्छ व निर्मल जल और चौथा है शीतकालीन लंबी रातें। तो आपका आंसर क्या होगा? स्वच्छ व निर्मल जल बिल्कुल सही है। इसमें हिमाच्छादित धरातल उपयुक्त रहता है, शांत वायु, स्वच्छ आकाश, शुष्क हवा और शीतकालीन लंबी रातें। ये धरातल ये प्रतिलोमन होता है इससे। धरातल बहुत ठंडा होता है तो उसके संपर्क की पास की हवा है वो भी ठंडी हो जाती है, और जबकि उससे ऊपर की हवा है वो थोड़ी सी गर्म होती है। तो ये धरातलीय प्रतिलोमन कहलाता है। ऐसी स्थिति में धरातल पर पाला पड़ता है और फसलों को बहुत नुकसान होता है। अगला क्वेश्चन, कथन है उच्च पर्वतों को पृथ्वी की विकिरण खिड़की कहते हैं। कारण, ऊंचाई के साथ प्रवेशी तथा बहिर्गामी विकिरण बढ़ता जाता है। तो दोनों ही सही हैं ये कथन व कारण दोनों सही हैं। बिल्कुल सही बात है कि ऊंचे जो पर्वतीय भाग होते हैं तो जल्दी वो गर्म हो जाते हैं और जल्दी ही ऊष्मा का परावर्तन कर देते हैं, जल्दी ही वो ठंडे हो जाते हैं। तो ऊंचाई के साथ प्रवेशी और बहिर्गामी विकिरण बढ़ता जाता है। बिल्कुल सही है और व्याख्या भी कर रहे हैं, तो इसमें कारण व कथन दोनों सही है। अगला क्वेश्चन, कथन है मरुस्थलीय भागों में दैनिक तापांतर अधिक पाए जाते हैं। दिन के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में अंतर, उसको दैनिक तापांतर कहते हैं। मान लीजिए दिन का अधिकतम तापमान है 40 डिग्री और न्यूनतम तापमान है 30 डिग्री, तो 40 में से 30 घटाएंगे तो 10 डिग्री क्या होगा, वो दैनिक तापांतर होगा।
अगर महीने का ज्ञात करना हो तो महीने का उच्चतम और न्यूनतम तापमान घटा देंगे तो वो मासिक तापांतर हो जाएगा। इसी प्रकार वार्षिक ज्ञात करते हैं। कारण है कम जलवाष्प के कारण पार्थिव विकिरण आसानी से होता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि मरुस्थलीय भागों में बरसात कम होती है, हवा शुष्क होती है, वायुमंडल में जलवाष्प कम होता है, तो दीर्घ तरंगों द्वारा पार्थिव विकिरण है वो आसानी से हो जाता है। इसलिए दिन में तो तेज धूप रहती है, तापमान अधिक रहता है, और रात्रि में मरुस्थलीय भागों से तापमान है वो विकृत हो जाता है, परावर्तित हो जाता है, इसलिए तापमान है वो कम हो जाता है। तो रात्रि का तापमान है वो कम होता है और दिन का तापमान अधिक होता है, तो दैनिक तापांतर अधिक पाए जाते हैं। कारण व कथन दोनों सही है, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, तापीय विषुवत रेखा है 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश, 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश या 0 डिग्री अक्षांश। तो क्या होगा आंसर? 0 डिग्री अक्षांश नहीं, ये गलत हो गया। 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश को तापीय विषुवत रेखा कहते हैं। दक्षिणी भाग में जलीय भाग की अधिकता है और उत्तरी भाग में स्थलीय भाग अधिक है। 20 डिग्री के आसपास तापमान अधिक प्राप्त होता है, इसलिए 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश को तापीय विषुवत रेखा कहते हैं। अगला क्वेश्चन, केटाबेटिक हवाएँ चलती हैं। केटाबेटिक और एनाबेटिक। पर्वतीय ढाल से घाटी की तरफ रात्रि में, घाटी से पर्वतीय ढाल की तरफ दिन में, पर्वतों से अंतरिक्ष में रात्रि में। तो क्या होगा आपका आंसर? पर्वतीय ढाल से घाटी की तरफ रात्रि में, बिल्कुल सही। देखिए पर्वतीय ढाल है वो जल्दी तापमान प्राप्त करता है, कुछ भाग होता है तो वहाँ पे लघु तरंगें जल्दी पहुँचती हैं, और घाटी के अंदर परावर्तन है वो कम हो पाता है, देर से होता है।
साय के समय उच्च पर्वतीय ढालों से तापमान विकृत जल्दी हो जाता है और वहाँ घाटी की अपेक्षा हवा ठंडी होती है और घाटी में तापमान है वो थोड़ा सा अधिक होता है, तो वहाँ न्यून वायुदाब होता है और पर्वतीय ढालों पर उच्च वायुदाब होता है। तो हवा हमेशा उच्च वायुदाब से न्यून वायुदाब की ओर चलती है। तो पर्वतीय ढालों से ठंडी हवा घाटी की तरफ चलती है, उसको कहते हैं केटाबेटिक। और दिन के अंदर ये स्थिति विपरीत हो जाती है, क्योंकि घाटी है वो देर से, अब रात्रि को धीरे धीरे वो ठंडी हो रही थी, सुबह तक वो ठंडी हो गई और जैसे ही सूर्य का प्रकाश उच्च ढालों पर गिरता है वो जल्दी गर्म हो जाता है। तो उच्च पर्वतीय ढाल है वो जल्दी गर्म होकर वहाँ न्यून वायुदाब हो जाता है, उसकी अपेक्षा घाटी में उच्च वायुदाब रहता है। तो दिन में ये स्थिति विपरीत होती है, घाटी से पर्वतीय ढाल की तरफ चलती है, जिसको कहते हैं एनाबेटिक। तो केटाबेटिक इसमें पहला आंसर बिल्कुल सही है और घाटी से पर्वतीय ढाल की तरफ इसको कहते हैं एनाबेटिक। क्वेश्चन नंबर नौ, शुष्क रुद्धोष्म ताप परिवर्तन की दर है। रुद्धोष्म ताप परिवर्तन एडियाबेटिक परिवर्तन कहते हैं इसे। हवा जब ऊपर उठती है या नीचे उतरती है तो उसका तापमान कम या अधिक हो जाता है, उसे एडियाबेटिक परिवर्तन कहते हैं। हवा न तो किसी बाहरी माध्यम से तापमान लेती है और न ही उसे तापमान देती है, तो ऐसी स्थिति को रुद्धोष्म ताप परिवर्तन या एडियाबेटिक परिवर्तन कहते हैं। तो शुष्क रुद्धोष्म, शुष्क वायु में 10 डिग्री सेल्सियस प्रति एक किलोमीटर या 1000 मीटर पे होता है और आर्द्र रुद्धोष्म में 6 डिग्री सेल्सियस प्रति 1000 मीटर या 1 किलोमीटर होता है। अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे अधिक गर्म और ठंडा प्रदेश कौन सा है? तो अल अजीज व वोस्टाक, पेशावर व बरखोयांस्क, जेकोकाबाद व फॉल ऑफ कोल्ड। तो क्या आंसर होगा आपका? लीबिया का अल अजीज व अंटार्कटिका का वोस्टाक, बिल्कुल सही। सबसे गर्म अल अजीज और सबसे ठंडा अंटार्कटिका का वोस्टाक।
अगला क्वेश्चन, यदि कोई स्थान समुद्र तल से 1650 मीटर ऊंचा है और उसका तापमान 16 डिग्री सेल्सियस है तो समुद्र तल पर उसका तापमान कितना होगा? अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए, क्षोभ मंडल में ऊंचाई की ओर जाते हैं तो एक किलोमीटर पर साढ़े छः डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है। तो इसमें 16 डिग्री सेल्सियस दिया है, तो इसमें 16 डिग्री 1650 मीटर है और इसमें हम डिवाइड करेंगे 165 से। 165 मीटर की ऊंचाई पे एक डिग्री तापमान है वो कम होता है, तो इसमें कितने आ गए? 10 डिग्री आ गए। और हमें पूछा है समुद्र तल पर, समुद्र तल पे पूछा है और इसमें दिया कितना है? 1650 मीटर पे 16 डिग्री सेल्सियस है। चूँकि ऊंचाई की ओर तापमान है वो कम होता है तो यहाँ नीचे की तरफ बढ़ जाएगा, तो इसमें 16 डिग्री में हम 10 जोड़ देंगे तो कितना हो गया? 26 डिग्री सेल्सियस। तो इसका आंसर होगा 26 डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन, भूमध्य रेखा पर अधिकतम वार्षिक तापांतर पाया जाता है। भूमध्य रेखा पर साल भर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं तो वार्षिक तापांतर बहुत कम रहता है। यहाँ पर दिन का और रात्रि का तापमान लगभग एक समान रहता है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अंतर दो डिग्री सेल्सियस का होता है। जैसे मान लो सुबह चार या पाँच बजे न्यूनतम तापमान होगा थर्टी सिक्स डिग्री और दिन का अधिकतम तापमान होगा थर्टी एट डिग्री, तो वार्षिक तापमांतर दिन का जो अधिकतम है पहले तो वो ज्ञात करते हैं। मान लीजिए दो डिग्री हो गया दिन का, किसी दिन ज़्यादा भी हो गया। फिर मासिक तापांतर ज्ञात करते हैं महीने के अधिकतम और न्यूनतम तापमान को घटाने के बाद, और उसी प्रकार सभी बारह महीनों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान को घटाने के बाद वार्षिक तापांतर ज्ञात करते हैं तो वो दो डिग्री सेल्सियस होता है, इससे ज़्यादा नहीं रहता।
अगला क्वेश्चन, समताप रेखाओं के संदर्भ में गलत का चुनाव करें। पहला ऑप्शन है, ये सामान्यतः पूर्व से पश्चिम की ओर अक्षांशों का अनुसरण करती हैं। ठीक है, सही बात है। दूसरा है, स्थल से सागर की ओर जाते हुए ये रेखाएँ ग्रीष्म ऋतु में विषुवत रेखा की ओर व शीत ऋतु में ध्रुव की ओर मुड़ जाती हैं। बिल्कुल सही है। देखिए, शीत ऋतु में ध्रुव की ओर मुड़ती हैं और गर्मियों में विषुवत रेखा की ओर मुड़ जाती हैं। स का है, दक्षिणी गोलार्ध में समताप रेखाएँ अधिक वक्राकार होती हैं। तो दक्षिणी गोलार्ध में तो ये सीधी होती हैं, अक्षांशों के समानांतर वक्राकार नहीं होती, क्योंकि दक्षिणी गोलार्ध में स्थलीय भाग कम है, सागरीय भाग अधिक होता है। और सागर से स्थल या स्थल से सागर की तरफ जाते हुए इनमें वक्रता बढ़ती है, क्योंकि तापमान में अंतर पाया जाता है। स्थलीय भाग जल्दी गर्म हो जाता है, जल्दी ठंडा होता है, और सागरीय भाग देर से गर्म होता है और देर तक गर्म रहता है। और शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु में ये बदलाव पाए जाते हैं। तो ये स का आंसर है, ये गलत है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी का औसत तापमान है। तो पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? क्या हुआ आंसर आप बताइए। बिल्कुल सही, पंद्रह डिग्री सेल्सियस माना गया है पृथ्वी का औसत तापमान। और ये आज का लास्ट का क्वेश्चन है, किसी वायुपुंज के प्रसार व संकुचन के कारण ताप में परिवर्तन कहलाता है। तो कोई वायुपुंज जब फैलता है या सिकुड़ता है और उसमें तापमान में बदलाव हो जाता है, तापमान बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है। तो ये वही बात है कि न तो तापमान बाहरी वातावरण से ले और न ही बाहरी वातावरण को दे तापमान। तो इस प्रकार की स्थिति क्या कहलाती है? रुद्धोष्म परिवर्तन दर, एडियाबैटिक परिवर्तन। तो इसमें जब पर्वतीय भागों में हवा जब ऊपर चढ़ती है और ढाल से नीचे उतरती है तो ऐसा परिवर्तन देखने को मिलता है।
इससे जलवाष्प कमी होना, अधिक होना और बरसात का कम होना, अधिक होना, ऐसी परिस्थिति बनती है। वृष्टि छाया प्रदेश जैसी स्थिति भी इसी कारण से बनती है। तो ये पंद्रह महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे और आप बार बार अभ्यास करते रहिए। अगर आप अभ्यास नहीं करते हैं तो ये समझिए कि हमारी तैयारी अधूरी है। अभ्यास करना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। जय हिंद।